हेलो वरीवन आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागद बच्चो जदा तर देखा गया है कि जो मैक्सिम बच्चों की प्राब्लम होती है कैलकुलेशन को लेकर कई बच्चों की जो कैलकुलेशन यह नहीं कि उनको नहीं आता है लेकिन बहुत ज़्याधा टाइम लग जाता है ठ स्कूल की बात नहीं करें आगे चलके आपको कॉम्टेटिव एक्जाम भी देने होंगे तो वहां पर तो यह टाइम तो बहुत ज़्याधा रोल प्ले करता है ठीक है वहां पर सारा खेल ही समय का होता है कि कोश्चन बहुत सारे होता है और अगर जो जितना ज़्याधा कोश कौन सी गलती हम करते हैं और कौन सी चीज़ा हमें करनी चाहें जिससे हम कैल्कुलेशन स्पीड को और हम अच्छा बना सकते हैं तो बेसिक से हमें स्टार्ट करना होगा कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनको जोड घटाना गुडा भाग नहीं आता पाले नहीं आते गिंती नह साधमाना शुरू कर देते हैं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है समेशा बेसीक से शुरुवात करना है आपको अगर आता है नहीं आता है दोनों के लिए बोल रहूं बेसिक से स्टार्ट करना है जैसे की गुना सिखो भाग सीखो, जोड सीखो, घड़ाना सीखो सिंपल वाले हसल का जोड सीखो, हसल का घड़ाना सीखो ये पहले सीख लो ठीक है? ये ज़रूरी है बच्चों को calculation क्यों नहीं आता है क्योंकि हमारे आत में हा गया सब के पास mobile पहले mobile नहीं था हम calculator खरीदने जाते थे मार्केट से calculator का फिर यूज करते थे लेकिन फिर भी कई बच्चे होते हैं चरीदने के पैसे नहीं होते है आज के जमाने में हर किसी के पास mobile है मानते हो mobile में चर्ण बच्चा effort लगाना ही नहीं चाहता है मैनत करना ही नहीं चाहता है और यहीं से हमारी आदत भी कर जाती है आदत पढ़ जाती है कुछ भी जोडना हो गडना हो mobile उड़ा लेंगे calculation करना शुरू कर देंगे और फिर जब exam में simple जोल भी आ जायेगा ना वह पर अटक जाओगे 5 प्लस 6 कितना होता है सोजम पर जा रहे वाई कितना होता है 5 प्लस से 11 होता तुरहं दाना चाहिए लेकिन नहीं आएगा क्योंकि हमें उस चीज़ की आदत पर चुकी है हमारा मैंड उसी चीज़ की और अडिशारा करेगा calculation करने से भी हमारा मैंड गभना आएगा क्योंकि तुमने उसे उसकी आदत लगा दी है ठीक है तो हमेशा एक चीज़ दूर रहना वह है calculator calculator मोबाइल की calculation से हमेशा दूर रहो चाहिए वो कितना ही tough calculation हो और कितना ही easy calculation हो आपको हमेशा copy और pen से खुद को solve करना है किसी की सहायता नहीं लेनी है ठीक है भली आप स्टार्टिंग में आपको पांच मेट लग रहा है क्योंकि लगने में लगाओ calculation करो लेकिन आगे चलके वही पांच मेट चार मेट होगा तीम मेट होगा दो मेट होगा एक मेट होगा सेकंड में आ जाएंगे यह एक दिन की जन्नी नहीं होगी यह आप बार-बार प्रेक्टिस करोगे बार-बार रिविजन करोगे गिवप नहीं करोगे तब जाके अप सीखोगे एक दिन का काम नहीं है इसमें समय लगता है मैं आपको थोड़ा से स्टोरी विजन हो देता हूँ जब मैं कक्षा ग्याना में गया था क्लास 11 में क्या होदा है फिजिक्स जब आता है तो केल्कुलिशन करनी पड़ती है अपों में भाग देना डेसिमल का भाग देना भाग वगर सो हमें आता है वही फेलियर बच्चा है वह फटा फट सेकेंट में कर दे रहा है और दे बूला है यह देख यह दख और हम उसकी तरह इसरे देख रहे है हम सोचते हैं यारी फेलियर होके इतनली जल्दी जल्दीена निंगाल ते रहे हमें क्या गल्टी है हमें यह गलती थी कि हमारी प्रैक्टिस नहीं हुई थी वो एक साल से प्रैक्टिस कर रहा था तब जाके उसकी कल्कुशन इतनी अच्छी हुई थी और हम थे बचारे नहे हम सिंपल सिंपल कल्कुशन करते थे आज कल हमें सडलनी ऐसे मिल रहे हैं तो हमें थोड़ा टाइम ल आपको सच में अच्छा बना है तो प्रैक्टिस करनी पड़ेगी रेगुलर रेगुलर उसमें अफर्ट लगाने पड़ेगा डेली कैल्कुलिशन करना पड़ेगा अपने जितने भी बेसिक्स हैं जो चीज़ भी आपको नहीं आती है एक लिस्ट बनाओ मुझे जोड अट जितने भी चीज़े होती है बेसिक लेवल पर वो सब एक लिस्ट बना और सब आना चाहिए उसके बाद कैल्कुलिशन स्टार्ट करो कोशिन बनाने की प्रैक्टिस करो दीरे दीरे अगर पहले कोई कुशिन चार मेंट लग रहा है तो उसी कोशिन को जब दुबारा बनाओ तीर मेंट लेगा तीर मेंट लेगा तीबारा बनाओके दो मेंट लेगा उसके बाद फिर मनाओके एक मेंट लेगा ऐसे प्रैक्टिस करते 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 वो सेकेंड में आ जायेगा और फिर आपको यह जो पैन उठाके कॉपी में करते हो ना कई बार ऐसा भी नहीं करना कम से कम मनिमम दो से तीन महीने का समय आपको लगेगा इन चीजों में लेकिन उसके बाद आपको रेजल्ट आपके सामने देखेगा ठीक है अगर आप लोगों को basic mathematics नहीं आती है तो मुझे comment करके बताए और जो list मैंने बोला है comment मुझे list बताओ कि सार हमें यह यह नहीं आता है इस पर एक वीडियो बनाई है तो मैं basic mathematics के वीडियो बना दूँगा और आपको सारे चीज़ सिखा दूँगा स्टार्टिंग से एकदम basic से जो गड़ान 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 भाग सब कुछ ठीक है दश्वनिम का भाग गड़ान सब कुछ बिर्णों का जो गड़ान एवरिटिंग ठीक है मुझे बस comment कर देना आपके list में जह देखना चाहता हूं कि तुमें कितना आता है कित विगोल